जी, अस्सलाम everyone, it's Shoayb Khan and welcome to the learning section of the Crypto Affairs by Shoayb Khan. Uh, it's November 2021 और आज जो है एक वीडियो learning की लेक्चर्स की जो है आज बिल्कुल एक नई शुरुआत हम करने जा रहे हैं। तो आज ये पहली वीडियो है और इसका बनाने का मकसद ये है कि जो ये learning वीडियोस होंगी ये बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करी जाएंगी। जो भी लोग लाइक cryptocurrency के एक you know world में एंटर हो रहे हैं और trading के लिए जानना चाहते हैं उस तरीके से, तो आ, मेरी पूरी कोशिश होगी कि हर चीज़ उस पर कवर करी जाए। इंशाअल्लाह ताला ये जो वीडियो सीरीज़ होगी आ, ये तकरीबन सौ से ज़्यादा वीडियोस पर मुश्तमिल होगी, जिस पे हम हर एक्सपेक्ट हर आ, एक तरीके से जो हर किनारे को जो है हम लोग देखेंगे, चाहे वो cryptocurrency हो, फॉरेक्स हो या फिर स्टॉक्स हो। And of course it will be free like it always has been. और जो है ये I hope के पाकिस्तान में जो है काफ़ी सारे लोगों के लिए ये एक मदद करने के मतलब हवाले से जो है ये एक साबित होगी, एक स्पेशली learning को लेके। सो हम लोग स्टार्ट करते हैं आ, अपना मतलब ये कि जो पहली हमारी गाइड है। तो before we move forward I would like to introduce myself. मेरा जो ताल्लुक़ रहा है वो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से रहा है। मैं पेट्रोलियम इंजीनियर हूँ और मैंने एच एस सी प्रोफेशनल भी एक मतलब ये कि अपना जो डिग्री थी वो मैंने कंप्लीट करी थी अराउंड 2015 में। आ, मैंने अपना कॉर्पोरेट फाइनेंस में जो है एम बी ए किया है ज़ेविस से और मैं एक प्रोफेशनल बैंकर रह चुका हूँ। स्पेशली इसमें जो मेरी स्पेशलाइजेशन रही है वो एस एम ई में रही है तकरीबन ढाई साल के अरसे में। और अप टू मतलब लाइक आज तक जो है मेरी तकरीबन फोर्टी प्लस पब्लिकेशन जो हैं टू डेट हैं, जिसमें मैंने एज आ ऑथर, को ऑथर और एज अ साइटर काम किया है। एक चीज़ जो यहाँ पे मेंशन नहीं है वो ये कि टू थाउजेंड टेन में जो है आ, मैंने अपनी एस्ट्रोफिज़िक्स की जो है तालीम वो स्टार्ट करी थी यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन से, बट कुछ वजहों की वजह उस बुनियाद पे जो है आ, मतलब ये कि they still consider me as a alumni but I couldn't complete it और ये कि मतलब उसको जो है पूरा हम पाया तकमील तक नहीं पहुंचा सके थे। तो but still that's one of my passion and hopefully in my life ahead <laughs> I I wish to complete it. So जहाँ तक एक्सपीरियंस की बात आती है, मैं अपना एक मेरा अपना ख़ुद का एक स्कूल है तो मैं वहाँ पे एज एन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हूँ। मेरा trading में जो है तकरीबन दस से ज़्यादा साल का तजर्बा रहा है और मैं trading एड जो होती है मैं इसमें भी एक्सपीरियंस हूँ, जो कि आप इंडिकेटर्स वगैरह कुछ यूज़ करते हैं। तो जैसे जैसे हम लोग आगे चलेंगे तो इंशाअल्लाह ताला I will be you know will be you know getting knowing of the indicators और मतलब किस तरीके से उनको यूटिलाइज़ किया जाता है, वो कौन से इंडिकेटर्स हैं, किस तरीके से हैं, तो हम उसकी जो है डिटेल में इंशाअल्लाह ताला आगे वो देखते हैं। अच्छा जी, तो स्टार्ट करते हैं फिर अल्लाह ताला के नाम से। Cryptocurrency बेसिकली है क्या? पाकिस्तान में जब इस चीज़ का नाम सबसे पहले सुना गया था तो वो साल था तकरीबन 2015। हम लोग bitcoin को मतलब ये कि एक तरीके से डिस्कवर तो नहीं बट ईजाद हुए हुए पाँच साल हो चुके थे, छः साल पाँच साल हो चुके थे। और मोस्टली जो है लोग अडेप्शन की तरफ जब जा रहे थे तो इसमें काफ़ी एक तरीके से जो है लोगों को वो था, ये आप कह सकते हैं कि शक व शुबहात थे और काफ़ी वो थे। तो इसकी बेसिकली स्टोरी कहाँ से स्टार्ट हुई? देखें, फाइनेंशियल मार्केट जस्ट लाइक जैसे कि दूसरी मार्केट्स होती हैं इस तरीके से जब आप कमोडिटीज़ की, जब आप करेंसीज़ की, जब आप एसेट्स की जो बाइंग सेलिंग करते हैं वो कहलाती है फाइनेंशियल मार्केट, ठीक है। तो फाइनेंशियल मार्केट जो है अपने उरूज पे थी जब अगर देखा जाए 2004-2005 के फेजेज़ में, और मतलब ये कि बैंक्स वगैरह भी जो है मतलब उसमें काफ़ी एक तरीके से इन्वेस्टमेंट चली थी। और ये सिर्फ पाकिस्तान की उस पर बात नहीं है, ये पूरी दुनिया के उस पर हम बात कर रहे हैं। और जो लैंडिंग थी, मतलब ये कि जो लोगों को एक तरीके से लोन दिया जाता है या कुछ आ, ये सारी चीज़ें वो करी जाती हैं, वो अपने उरूज पर थी, ठीक है। तो बैंकिंग बेसिकली क्या, बैंकिंग किस तरीके से काम करती है, उसका एक सिंपल उसूल ये होता है कि वो आवाम से पैसा लेकर, ठीक है, जो आपके डिपॉजिट्स होते हैं उसको इन्वेस्ट करती है, जो कि एक तरीके से लोन्स कहलाते हैं, कॉरपोरेट लोन्स होते हैं, स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस लोन्स होते हैं, ठीक है। और उससे जो वो मुनाफा कमाती है लोन देकर, जो कि आप मार्कअप जो कि लोन दे रहा है वो भरता है, उस मुनाफे को होल्डर्स को सेविंग्स के उसमें दिया जाता है और वो सब कुछ हटा के जो बीच में जो पोर्शन बचता है वो बैंक का अपना खुद का मुनाफा होता है। So that's was the major thing, like जो एक मेन जो ऑपरेशन होता है बैंकिंग का वो वो होता है। तो बेसिकली हो क्या रहा था 2004 के टाइम पे, यूजुअली 2004 से 6 के दरमियान पे कि बैंक्स ने जो लोन देना शुरू करे थे, वो मॉर्गेज क्राइसिस भी इसको कहते हैं एक तरीके से, कि वो लेट से कि लोगों की ज़मीनें रख कर और जैसे जैसे कि हम गिरवी रखवा कर जो लोन लेते हैं वो हद से ज़्यादा बढ़ गया था। मीन्स के मार्कअप रेट्स काफ़ी जो है कम हो गए थे और जिसको चाहे मतलब ये कि एक तरीके से लैंडिंग करी जा रही थी, सारी वो चीज़ें थी। और इस हवाले से मतलब ये कि लोगों की इतनी जो है ना एक तरीके से के वाई सी नहीं करी जा रही थी और बिजनेसेस वगैरह की, तो उस बुनियाद पे एक बिल्डिंग की सातवें फ्लोर का आठवां जो पेंट हाउस है वो भी बिका हुआ था, जो कि बिल्डिंग वजूद में भी ना थी। तो इस बुनियाद से आप अंदाज़ा लगा लें कि मतलब किस तरीके का मामला वो चल रहा था। तो देन <clears throat> एक शेकआउट आया 2007 के आखिर में और पूरी दुनिया में लाइक फाइनेंशियल क्राइसिस का वो हुआ कि एक डिफ़ॉल्टर होना शुरू हुआ एंड then लेमैन ब्रदर्स का जो like if you know about it, मैं इस डिटेल में इतना नहीं जाना चाहूँगा। तो खैर एक तरीके से बहुत बड़े क्राइसिस आना शुरू हुए जिसके रिपरकशंस पाकिस्तान में भी आए और हमारा जो अंडर सेवन परसेंट जो हमारा रेट था, इसका जो बेसिकली इंटरेस्ट रेट था या जिसको हम काइबोर बोलते हैं, वो इंक्रीज़ होके सेवनटीन तक चला गया था। मींस के इतने रेट्स हाई कर दिए थे क्योंकि बैंक लोन ही नहीं देना चाह रहा था, डिफ़ॉल्टर्स इतने बढ़ गए थे, डिफ़ॉल्टर्स की जो शरह थी वो काफ़ी बढ़ गई थी। तो खैर फाइनेंशियल क्राइसिस 2008 में जो आया वो ग्रेट डिप्रेशन के बाद जो एक सबसे बड़ा जो उसने इम्पैक्ट डाला वो 2008 का बेसिकली फाइनेंशियल क्राइसिस था। काफ़ी सारे बैंक्स और काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज जो है उसकी एक अफेक्ट हुई और एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि डिफ़ॉल्ट रेट जो है आसमानों पे था और अनएम्प्लॉयमेंट वगैरह वो सारे मामला हुए और पाकिस्तान पे भी उसका रिपरकशंस आए। तो इस बुनियाद पे लोगों की एक जो बेसिकली बैंक्स पर आ, वो कहते हैं ना कि एक जो भरोसे की एक जो वो चीज़ थी वो टूटी 2008 में और वहाँ से जेनेसिस कोड का जो है एक बुनियाद रखी गई। जेनेसिस कोड क्या था बेसिकली एक इंसान या एक टीम या एक ऑर्गेनाइजेशन जो कि रिप्रेजेंट करती है सतोशी नाकामोटो के नाम से। नोबडी नोज़ टिल येट कि वो कौन था या वो कौन लोग थे। उन्होंने bitcoin की एक तरीके से जेनेसिस कोड की बुनियाद रखी गई और उस बुनियाद का मकसद जो था वो ये था कि एक इंसान जब दूसरे इंसान से ट्रांजैक्शन कोई भी कर रहा है या कोई भी तिजारत कर रहा है तो उसके बीच में कोई इंटरमीडिएरी ना हो, जैसे कि बैंक कि मैं आपसे जब लेन देन कर रहा हूँ तो मेरे लेन देन के दरमियान एक नोट है जिसको बैंक जो है बैंक कर रहा है, एक थर्ड पार्टी वो कर रही है। तो बेसिकली bitcoin की जो बुनियाद थी, crypto करेंसी की जो बुनियाद थी वो ये कि ये एक डिसेंट्रलाइज एक करेंसी होगी, मींस के इसकी कोई सेंट्रलाइजेशन, इसको कोई सेंट्रलाइज, इसको कोई रूल आउट करने वाला, इसको कोई रेगुलेट करने वाला जो है वो बीच में ना होगा कोई। तो that's how it started. और वहाँ पे बेसिकली एक तरीके से bitcoin ने जो है जन्म लिया और ये एक दो साल जो है अपने उसमें उस पीरियड में में रहा। देन 2011 से 12 के दरमियान में जो ये अपना एक फुल फ्लैज trading की एक दुनिया में मतलब ये कि उसने कदम रखा और ये कि जब वो एक साल था कि जब लोग जो है फर्स्ट टाइम crypto करेंसी को ट्रेड कर सकते थे and that's how it all started. So आगे चलते हैं, ये तो एक बेसिक knowledge थी कि crypto करेंसी बेसिकली है क्या, ठीक है। अब एक सवाल जो आता है वो ये आता है कि क्या crypto जो है वो एक करेंसी है या वो एक एसेट है। अब इसमें जो एक बुनियाद है वो देखें, समझने की एक चीज़ वो ये कि एसेट वो चीज़ होती है जो कि अपने अंदर एक वैल्यू रखती है, ठीक है। फॉर सपोज़ ये एक केन है, ठीक है, एक सेवन अप का केन है, जब तक ये खोला नहीं गया तो इट्स लाइक एन एसेट, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर एक वैल्यू है, वो जो अपनी चालीस पचास रुपए की अपनी एक वैल्यू इसके अंदर रख रहा है। So that's how we can say कि okay this is an asset, मैं इसको करेंसी की बुनियाद पे नहीं लूँगा, राइट। करेंसी क्या है कि बेसिकली जिसकी बैकिंग एक मैं लेट से कि हम एक कमोडिटी या उस पर हम कर रहे हो एंड देन उसको हम तिजारत के उस पर इस्तेमाल करें कि भाई ये एक नोट है, उसकी एक उसकी पीछे एक वैल्यू है, उसके पीछे एक सेंट्रल एक जो बॉडी है लेट से कि स्टेट बैंक, वो इसको बैक कर रहा है और मैं उससे तिजारत अपनी कर रहा हूँ।
बार्टर trading का सिस्टम नहीं चल रहा। मींस के कोई चने के बदले चने, कोई खजूर के बदले खजूर, कोई इस तरीके की चीज़ें वो नहीं हो रही है, करेंसी की बुनियाद पे एक trading हो रही है। सो crypto बेसिकली स्टिल अभी जो अपना जो एक कानून होता है बेसिकली करेंसी का या मनी का, बेसिकली उसके अभी दूसरे स्टेज पे है। वो दूसरा स्टेज क्या है? वो है प्राइस डिस्कवरी का। प्राइस डिस्कवरी किसको कहते हैं कि वो एक जो उसकी नौइयत है, जो वो उस एक तरीके से तिजारत जो उसकी हो रही है, तो वो किस प्राइस पे आके फाइनली बैठेगा। So then we can categorize it as a currency, right? कि डॉलर है फॉर सपोज आज 170 180 रुपए का जो चल रहा है, तो वो एक वहाँ पे एक उसने अपनी एक प्राइस डिस्कवरी कर ली, अब उसमें हल्की फुल्की फ्लक्चुएशन हो रही है। बट अगर हम जहाँ पे btc की बात करते हैं तो स्टिल वो अपने प्राइस डिस्कवरी मोड में है। अब इसमें समझने की देखें जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि शायद ऐसा हो सकता है, मेरा गुमान ये है कि शायद bitcoin कभी प्राइस डिस्कवरी मोड के बाद जो दूसरा स्टेज है वो वहाँ तक कभी पहुँच ही ना सके। आई बिलीव के it will always be you know continuing its pattern के वो एक अपनी वैल्यू को जो है मतलब वो करता रहे और मतलब रीटेस्टिंग करता रहे, पीछे आता रहे आगे जाता रहे, पीछे आता रहे आगे जाता रहे, इस तरीके के मामलात होते रहे और वो कभी भी एक इमीडिएट जो है उस पर ना आए अपना। सो, खैर anyways it just it just the thoughts के बेसिकली के अब हम उसको एसेट की बुनियाद पे लें, crypto को जो है करेंसी की बुनियाद पे लें। सो मूविंग फॉरवर्ड अब हम आते हैं इस पे trading पे। अब trading बेसिकली होती क्या है? trading जो है आपकी सिंपल तिजारत का एक नाम है। हम सस्ते में एक चीज़ लेके उसको होल्ड करते हैं और उसको महंगे पे आके बेचते हैं। Simple is that, that's how you do it. के मैंने कोई कपड़ा लिया लेट्स से कि सौ रुपये के हिसाब से, और मैंने उसको बाज़ार में जाके रखा, बेचा और उसको उस पर मैंने बीस रुपये कमाए, मैंने एक सौ बीस रुपये में बेचा। This is how it works, it that's what the trading is. अब जो बेसिकली अप्रोच होती है एक न्यूबीज़ जब इसमें आते हैं, जब वो ऑनलाइन उस पर देख रहे होते हैं, तो आज के ज़माने में इतनी ज़्यादा उसको एक तरीके से ग्लोरीफाई कर दिया गया है कि वो देखते हैं कि trading is समथिंग कि मैं एक रात में अमीर हो जाऊंगा, मैं एक रात में ही मतलब ये कि लखपति करोड़पति हो जाऊंगा। But trading it's similar to any kind of a business जहाँ पे आपको कंसिस्टेंसी चाहिए होती है, जहाँ पे आपको रिस्क मैनेजमेंट चाहिए होता है, जहाँ पे आपको एक तरीके से टाइम अपना मैनेज करना पड़ता है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो <clears throat> एक रूल है जिसको हम नाइन्टी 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 रूल कहते हैं। वो ये होता है कि जब नए लोग इसमें आते हैं, जबकि न्यूबीज़ या न्यू फाइट्स जब आते हैं इसमें, तो नाइन्टी परसेंट जो न्यूबीज़ होते हैं वो अपना नब्बे परसेंट जो पोर्टफोलियो होते हैं वो शुरू के नब्बे दिन में लूज़ कर देता है। अब ऐसा क्यों होता है? वो ऐसा इसलिए होता है कि जब नीचे वाला पॉइंट अगर आप देखें स्पेकुलेशन का या learning का, वो लोग learning नहीं कर रहे होते, वो स्पेकुलेट कर रहे होते हैं। स्पेकुलेशन कहते हैं कि जब आप सट्टा खेल रहे हो, जब आपको पता ना हो कि आप क्या कर रहे हो, and you just you know playing with your luck, this is known as the speculation. तो ये मार्केट जो है बहुत ब्रूटल है। ये मार्केट जो है एनाइलेट कर देती है लोगों को अगर आपको नहीं पता है कि आप क्या करने जा रहे हैं। मोस्टली ऐसा होता है कि आप एक तरीके से आते हैं इस मार्केट में, आपने किया, पहली आपने trade ली बगैर सोचे समझे, आपकी एक trade मुनाफे में गई, दूसरी मुनाफे में गई, तीसरी मुनाफे में गई, तो आपको ये लगता है कि trading शायद इसी ही तरीके से ही होती है। एंड then जब वो छठी या सातवीं trade जब लॉस में जाती है तो वो आपके जो मुनाफा होता है उसको तो लेके जाती है, लेकिन वो आपके पोर्टफोलियो को भी साफ़ कर देती है। सो, जो पहला उसूल है, सबसे पहला फाइनेंशियल मार्केट का, वो ये है कि ये किसी लक पे काम नहीं करती, ये सिर्फ the only L that matters is the learning and that's how it starts. अब trading में जो है आ, सबसे पहले किस तरीके के लोग होते हैं, ठीक है, हम पहले वो देख लेते हैं। हम अभी इन्वेस्टर वाली साइड को नहीं देख रहे, हम अभी trading वाली साइड को देख रहे हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ पांच बेसिकली जो है ट्रेडिंग्स होती है, टाइप्स होती हैं। एक होती है स्काल्पर्स की, एक होती है मोमेंटम की, एक कहलाती है टेक्निकल, एक कहलाती है फंडामेंटल और एक कहलाती है स्विंग, राइट। सो <clears throat> मैं इसमें कोशिश करूँगा कि मैं जितना इसको बिल्कुल आ, एक तरीके से स्लो डाउन हो के, एक तरीके से बिल्कुल इसको ग्राउंड लेवल पे लाके जितना मैं समझा सकूँ तो आसानी लोगों के लिए रहे। तो स्काल्पर बेसिकली क्या होता है कि स्काल्पर वो आदमी होता है जो कि दिन में बारह, तेरह, पच्चीस, तीस trade छोटी छोटी लेके अपने प्रॉफिट को जो है मतलब ये कि एक तरीके से एक तरफ कर रहा होता है। मीन्स के लेट से कि वो आता है पाँच हज़ार, दस हज़ार डॉलर को लेके और वो छोटे छोटे ट्रेड्स ले रहा होता है कि उसने कोई दस ट्रेड्स ली zero point one, zero point two percent की, तो उसने दिन में कोई एक से डेढ़ परसेंट बनाया which makes around hundred to one fifty dollars, और उसने वहाँ पे जो है आ, अपनी मतलब ये कि trading को अल्लाह हाफिज़ का और उसने दिन का अपना पूरा प्रॉफिट कमा के साइड में कर लिया। सो स्काल्पर जो होते हैं बेसिकली वो मार्केट की ऊपर से सिचुएशन देखते हैं दिन की और फिर उसमें छोटे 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 प्रॉफिट्स लेके साइड में एक तरीके से स्काल्प कर लेते हैं, खुरच लेते हैं उसको सारे को और अपना एक बड़ा प्रॉफिट जो है दिन का एक वो बना लेते हैं। ये कहलाते हैं स्काल्पर्स, ठीक है। ये ट्रेडर्स की बेसिकली ये ट्रेडर्स ही होते हैं, लेकिन ये बड़े हाई प्रिसीशन ट्रेडर्स होते हैं जिनको पता होता है कि आप यहाँ पे एंट्री ले रहे हो, यहाँ पे एग्जिट ले रहे हो और इसमें कोई लालच की जो है एक तरीके से कोई भी खैर बुनियाद नहीं होती। खैर लालच की तो बुनियाद कहीं भी नहीं है, बट ये कि ये होल्डर्स की बिल्कुल अपोजिट एक फॉर्म है, ठीक है। दूसरे होते हैं मोमेंटम ट्रेडर्स। अब मोमेंटम ट्रेडर्स बेसिकली क्या है कि ये एक हाई वॉल्यूम में जो है ना, एक अगर कोई चीज़ चल रही होती है एक एंड पे, तो वो उधर उस मोमेंटम में एंट्री लेते हैं कि भाई लेट सपोज कि btc लग रहा है कि मार्च से मैं अपनी एक तरीके से नीचे आ चुका, अब ये जून जुलाई अगस्त तक जो है वो एक उसमें जाएगा, या कोई भी कोई स्टॉक है वो एक एंड पे जाएगा, तो वो वहाँ से उसमें एंट्री लेते हैं थोड़ी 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 करके, और वो एक पूरे एक मोमेंटम के साथ चलता है और ऑफ कोर्स जब मोमेंटम के साथ आप चल रहे होते हो तो इसमें आपका टाइम पीरियड भी ज़्यादा होता है, तो ये मोमेंटम ट्रेडर्स बेसिकली कहलाता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आते हैं technical traders. Technical traders basically क्या होता है कि वो आपका टेक्निकल trading जो होती है इसके अंदर ही ये सारी चीज़ें आ रही होती हैं कि आप चार्ट्स भी देख रहे होते हो, आप वो सारी चीज़ें देख रहे होते हो, जो स्काल्पर्स है वो टेक्निकल trading भी कर रहा होता है। टेक्निकल trading क्या होती है कि आप बेसिकली चार्ट्स देख रहे होते हैं, जो आपको वो दिख रहे होते हैं चार्ट, जब प्राइस ऊपर नीचे हो रही है, इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में जब हम आएंगे तो हम उसमें वो देखेंगे किस तरीके से वो चलता है। तो टेक्निकल trading में आप चार्ट्स देख रहे होते हैं, आप ग्राफ देख रहे होते हैं, आप उसको एनालाइज करते हो, आप उनकी कन्वर्जेंसेस डाइवर्जेंसेस देख रहे होते हो, आप उधर देख रहे होते हो कि कहाँ से मुझे एंट्री लेनी है, कहाँ से निकलना है। अब वो बेसिकली एक दिन में चले, एक हफ्ते में चले, एक महीने में चले, इट डिपेंड्स। सो जो टेक्निकलिटीज़ होती हैं उस trading की वो बेस करती हैं चार्ट्स पर और उसके facts and figures and mathematical calculations पर, राइट। अब जो आपकी चौथी किस्म आती है वो आती है फंडामेंटल trading की। ये लोग जो होते हैं ये फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं बेसिकली किसी भी कॉइन का, स्टॉक का, एसेट का, ई टी एफ्स वगैरह जो भी होते हैं कि वो उसके पीछे जो कंपनी है, कोई अगर नई कंपनी आ रही है तो वो उसके पास पीछे बैकिंग पे कितना पैसा है, उसके पास आगे चलने के लिए मतलब ये कि कितना एक वो रखा हुआ है, एक मोमेंटम उसका कैसा है, उसकी रिपोर्ट्स कैसी हैं, उसकी न्यूज़ेस कैसी आ रही हैं, वो रीऑर्गेनाइजेशंस कर रहे हैं, वो एक दूसरों को अक्वायर कर रहे हैं। बेसिकली ये बिल्कुल छानबीन करते हैं सारी चीज़ों की कि अगर एक कोई मार्केट में कोई एसेट आ रहा है तो उसके पीछे बैकिंग में जो है मतलब क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं जिसकी बुनियाद पे वो ऊपर जाएगा और कितना जाएगा और कितना नीचे आएगा। तो ये बेसिकली फंडामेंटल trading कहलाती है। So we'll gonna also work on that इंशाल्लाह। हम इस पे पूरा एक जो है चैप्टर है इस पे फंडामेंटल trading पे, तो ये हम इस पे बेसिकली देखेंगे और ये साइड बाय साइड चलती है टेक्निकल trading के भी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो आती है आपकी वो आती है स्विंग trading. अच्छा, स्विंग trading जो होती है वो बेसिकली होती है कि जो लोग एक दिन या उससे ज़्यादा अपनी पोजीशन होल्ड करते हैं कि उन्होंने एक ट्रेड ले ली, अब वो उसको होल्ड करते हैं, वो देखते हैं कि मतलब आपका वो शायद हफ्तों भी पे भी जा सकता है, वो कभी महीनों पे भी जा सकती है वो चीज़। तो वो स्विंग trading कहलाती है कि उसने एक अच्छी पोजीशन पकड़ ली और फिर वो उसको पूरा नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे की तरफ जो है पूरा स्विंग करता हुआ जा रहा है ट्रेड को, और वो किस तरीके से ले रहा है, किस तरीके से वो जो है प्रॉफिट उस पर कमा रहा है। सो ये जो है आपकी बेसिकली स्विंग trading कहलाती है। अब इसमें बेसिकली समझना ये है, इस लेक्चर की जो बुनियाद रही है सिंपल के cryptocurrency क्या है, ठीक है, तिजारत क्या होती है, तिजारत करने के इस डिजिटल इस लाइक फाइनेंशियल मार्केट में कौन कौन सी टाइप्स हैं।
ये हमने टाइप्स देख ली, ये हमारा बेसिक पहला लेक्चर यहाँ पे हुआ है, राइट। अब इसके बाद जो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, वो ये देखेंगे कि crypto में, स्टॉक्स में और फॉरेक्स में, ये जो तीन नाम हम सुनते आ रहे हैं, इसमें फ़र्क क्या है, इसमें प्रॉफिटेबिलिटी क्या होती है, इसमें किस तरीके से देखा जाता है सारी चीज़ें। So that's all about it. So I hope you really you know learn something from it. जो भी नए लोग आए, if you have any queries you can ask me directly और come to my group known as the crypto affairs and you can ask me there. जो भी आपकी क्वेरीज वगैरह है तो इंशाल्लाह वन ऑन वन जो है हम उसमें uh, आप लोगों की क्वेरीज को सॉल्व करेंगे और आगे बढ़ेंगे। So yeah thank you so much. Is Shoayb Khan from Crypto Affairs. अल्लाह हाफिज़।